नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कमलेस आप देखरें इंडियन टेक्नोमाइन चैनल को दोस्तों जब आसूस का जेन फोन में एंडिया में लाँच हुआ फोन तो कह सकते हैं कि 13000 में पहला फोन था कि जो कि आपको कॉर्णिंग गोई लगला 6 का पोटेक्शन दे रहा था तो का सा फोन बेश्ट रहेगा आपके लिए दोस्तों जेस प्राइज में रेड्मी नोट 7 फोन लांच हुआ है चाइना में बिलकुल ही पिस्वास नहीं हो रहा है कि इतने कम प्राइज में आपको इतना फीचर कहां से मिल गया आपको मिल रहा है बैटरी काफी अच्छी मिल रह अगर अभी तक आप मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिजएगा साथ में बेल आइगन को प्रेस कर दिजएगा तो चले दोस्तों आज का वीडियो इस्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि दोनों से कौंसा फोन बेश्ट रहेगा बात करते हैं असो जन्फोन मेक्स प्रो एंपू के डीजाइन की तो इसका भी डियाइन दोस्तों बैकशेट में बिलकुल अच्छा देखने को मिलेगा और इस फोन में भी आपको बैकशेट में फिंगर्पिंट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं तो इसमें आपको देखने को मिलेगा 6.26-inch की Full HD Plus इस फोन में आपको सिंपल सानोस देखने को मिलेगा इस फोन में आपको वाटर ट्रप अनोस देखने को नहीं मिलेगा लेकिन दोस्तों इस फोन में भी आपको मिलेगा पॉर्निंग गोईले गलास 6 का प्रोटेक्शन हालाकि उसमें 5 का मिल रहा है और आसुस के फोन में आपको 6 का प्रोटेक्शन मिल रहा है तो थोड़ी से यहां पर डिफ्रेंस देखने को मिलेगी लेकिन आपको ज्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा दोनों फोन का पाचर 1.8 रहेगा और आसो जेंफोन में एकस पॉर में देखने को मिलेगा 12 प्लस 5 में खचरण का दो करते हैं कि दोनों का डेकी मेरा दोनों का तक दो्का सेम कमरा रहेगा लेकिन बाइक कीमेरा के मामला में का यहां पर रेड़ीमी नोडट सेवन अब बात करते हैं ए दो फोन की पोसर की तो दोनों फोन जो पोसर रहेगा बिल्कुल सेम पोसर रहेगा Qualcomm का Snapdragon 660 पोसर रहेगा हाला कि थोड़ी से यहां पर डिफरेंस देखने को जरूरू मिलेगी क्योंकि जो Asus के फोन में जो पोसर यूज किया गया है उसका जो clock speed है 1.9 GHz पे करता है और वहीं Redmi Note 7 का जो पोसर है 2.2 GHz पे रहन करता है क्योंकि high frequency के साथ में इस प्रसेटर को बनाया गया है तो कह सकता है कि performance आपको दोनों फोन में आहीं बात करते है आसो जेन फोन मेक्स प्रों M2 की तो यह आपको अंड्रोड 8.1 पे रॉन करेगा तो आपको अंड्रोड देखने को मिलेगा आसूस के फोन में बात करते हैं आप दोनों फोन की बैटरी की तो सके आपको वह सबसे बड़ा डियुपरिस आपको देखने को नहीं मिलेगी, अब में बात करते हैं दोस्तों दोनों फोन की प्राइज की, तो आसो जेन फोन मेक्स प्रो एंटू जो प्राइज है, पाइला जो बरेंट है, इसका 3 जीवरें, 32 यूमरी इसका प्राइज आपको 12,999 पर देखने को मिलेगा, और जो तिसरा बरेंट है, 3 जीवरें, 32 यूमरी इसका प्राइज आपको लगभग 10 रपरम देखने को मिलेगा, और जो तिसर बरेंट है, 6 जीवरें और 400 यूमरी इसका प्राइज आपको लगभग 14 रपरम देखने को मिल जाएगा, दोस्तों आप बात करते हैं कि Redmi Note 7 इंडिया में कब त जिस प्राइज में आपको चाइना में लांच हुआ है, लगभग उसी प्राइज में इंडिया में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि जो भी Xiaomi Redmi का फोन होता है, जो आपको चाइना में लांच होता है, उसी प्राइज में इंडिया में भी बिल्कुल देखने को मिलता है, अब आप बात करते हैं कि दोनों में से कौन सा फोन बेश्ट रहेगा तो दोस्तों मैं कहूं कि बिल्कुल आपको 100% बुर रहा हूं कि यहां पर बिल्कुल बेश्ट रहेगा कहीं आपको टकर नहीं देगा आपको वाटर रॉप कनोज देखने को मिलेगा तो आज के वीडियों बस इतना ही आपको दुनों में से कौन सा फोन अच्छा लागा जरू बताएगा अगर वीडियो चलेगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दि प्लेश कर दिजेगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं अले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जाएंगे